नमस्कार आप देख रहे हैं फिल्मी बीट और मैं हूँ आपके साथ रेनु माथौ इन दिनों बॉलिवूड अक्टरेस शुश्मीता सेन भी सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहने लगी है वो अपने बॉइफ्रेंड रोमन शॉल और दोनों बेटियों के साथ लॉगडाउन में साथ में टाइम स्पेंट कर रही है हाल ही में रोमन शॉल ने अपने इंस्टाग्रम एकाउंट से सुश्मीता सेन के मिस यूनिवर्स के टाइम की एक फोटो शेयर कर अपने प्यार का ज़हार किया है 26 साल पहले 1994 में बॉलिवूड अक्टरेस सुश्मीता सेन ने मिस यूनिवर्स का खिताब जीता था इसी के साथ वो मिस यूनिवर्स का खिताब जीतने वाली पहली भारतिय महिला बन गई थी 21 मई को सुश्मीता को मिस यूनिवर्स बने 26 साल हो गए और इस खास मौके पर बॉइफरेंट रोमन शॉल ने अपनी जान को रोमांटिक तरीके से बधाई दी रोमन सुश्मीता के लिए अकसर ही अपने प्यार का इसहार करते नजर आ जाते हैं अगर आप उनका इंस्टरग्राम देखे तो आपको उनकी और सुश्मीता की कई सारी रोमांटिक तस्वीरे भी मिल जाएंगी और इस खास मौके पर रोहमन ने अपने इंस्ट्राग्राम पर सुश्मीता की फोटो का एक कोलाज शेयर किया है जिसमें वो मिस यूनिवर्स का क्राउन पहने नजर आ रही है फोटो शेयर करते हुए रोहमन ने लिखा है कि 26 साल हो गई है जान तुमने हम सब को गर्व महसूस कराया है और अब तर करवा रही हो I love you सुश्मीता से रोहमन शुश्मीता के लिए अकसर अपने प्यार का हिजहार करते नजर आ ही जाते है आपको बता दे कि सुश्मीता रोहमन लंबे टाइम से एक दूसरे को देट कर रहे है अब फैन्स भी दोनों को शादी के बंधन में बनते देखना चाते है कुछ टाइम पहले इंस्टाग्राम पर सुश्मीता के एक फैन ने उनसे पूछ भी लिया था कि वो और रोहमन कब शादी करेंगे हाला कि सुश्मीता ने इस जवाब को टाल दिया था फैन के सवाल पर वो हसी और उन्होंने रोहमन से सवाल का जवाब देने के लिए कहा रोहमन ने सुश्मीता की तरफ देखकर कहा जब ये हाँ कर दे तब मैं शादी के लिए तैयार हूँ अब देखना होगा कि दोनों कब शादी के बंधन में बनते हैं फिलाल अभी ये कपल लॉकडाउन को इंजॉई कर रहे है तो आपको हमारे स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आकर जरूर बताएं तब तक आप देखते रहे हैं फिल्मी बीट